हेलो एवरीवन, तो कैसे हैं आप लोग। आज के इस पर्टिकुलर वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं fungi सीरीज़ का तीसरा लेक्चर, जिसमें हम देखेंगे बेसिक fungi के reproduction के बारे में। Reproduction में हम जनरली बात करेंगे वेजिटेटिव reproduction के बारे में, asexual और sexual reproduction के बारे में। ये रहा मेरा छोटा सा प्रोफाइल। तो चलिए मूव करते हैं लेक्चर की तरफ और डिस्कस करते हैं fungi के reproduction के बारे में। तो fungi के reproduction की अगर हम बात करें तो fungi are naturally by a variety of means as vegetative, asexual and sexual one. तो अगर हम बात करें, अ, fungi के reproduction के बारे में तो वो वेजिटेटिव, asexual और सेक्सुअल तीनों तरीके से रिप्रोड्यूस करता है। तो सबसे पहले बात करते हैं हम वेजिटेटिव reproduction के बारे में। वेजिटेटिव reproduction की अगर हम बात करें तो in vegetative reproduction budding, fission, sclerotia, rhizomorph और द कॉमन मेथड। तो वेजिटेटिव reproduction में जो कॉमन मेथड्स होते हैं रिप्रोड्यूस करने के fungi वाले, वो होते हैं बडिंग, फिजन, स्क्लेरोसिया और rhizomorph. In vegetative reproduction the union of mature sex cells और सेक्स ऑर्गन्स डज नॉट इन्वॉल्व। अगर हम वेजिटेटिव reproduction की बात करें fungi में तो उसमें कोई भी मैच्योर सेल या मैच्योर सेक्स ऑर्गन्स जो होते हैं वो पार्टिसिपेट नहीं करते हैं। The common method of vegetative reproduction are as follows. आगे कुछ वेजिटेटिव reproduction के मेथड दिए गए हैं जो कि हम डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले बात करते हैं हम फ्रेगमेंटेशन की। फ्रेगमेंटेशन क्या होता है ये देख लेते हैं। When the hyphae break up into small fragments either accidentally or dying or dehydration. Each fragment develops into a new individual in favorable condition. तो जैसा कि हमने पहले ही बताया है कि fungi की जो हाइफीज होते हैं, जैसे मान लेते हैं कुछ ये, इसका ये हाइफी है, तो ये क्या होता है कि कुछ कुछ स्मॉल फ्रेगमेंट्स में ऐसे ये टूट जाता है। इस तरीके से ये फ्रेगमेंट्स में टूट जाएगा। कैसे टूटता है? वो एक्सीडेंटली टूट सकता है या ड्राइंग के थ्रू टूट सकता है या डिहाइड्रेशन के थ्रू टूट सकता है। यानी कि तरीका कोई भी हो इसको टूटना चाहिए। फ्रेगमेंटेशन का मतलब होता है फ्रेगमेंट में डिवाइड होना। तो बात करते हैं अगर हम फ्रेगमेंटेशन की, तो जब फेवरेबल कंडीशंस होता है तो ये इंडिविजुअल्स जो होते हैं नए फ्रेगमेंट का फॉर्मेशन करते हैं। ये हो गया फ्रेगमेंटेशन के बारे में। अगर हम बात करते हैं फिजन की कि फिजन्स कैसे होता है। Fission are somatic cells yields two similar daughter cells. In fission of the cells consists in the center and divides into two cells. तो फिजन्स में क्या होता है, ये मान लेते हैं ये एक fungi, fungi का पार्ट है, एक हाइफी है ये, तो ये क्या होता है, ये बीच से डिवाइड होकर के दो बराबर पार्ट में ये टूट जाता है और नए इंडिविजुअल का फॉर्मेशन कर लेता है। तो ये रही फिजन की बात। देन तीसरे नंबर की जो बात आती है वो बात है बडिंग। बडिंग क्या होता है? Budding of somatic cells और spores take place and each bud is an outgrowth of the parent cell.
Developing into a new individuals, common example is Saccharomyces या ईस्ट की बात कर लेते हैं। तो अगर हम बात करते हैं बडिंग की, तो बडिंग क्या होता है? जनरली मान लेते हैं कि ये ईस्ट का सेल है, तो ये धीरे धीरे क्या करता है, एक आउटग्रोथ का फॉर्मेशन करने लगता है। कुछ इस तरीके से आउटग्रोथ का फॉर्मेशन करने लगेगा और बाद में चल करके यह आउटग्रोथ जो होती है वो काफ़ी बड़ी हो जाती है। और कुछ एक्सीडेंटल केस ऐसे होते हैं, ये आउटग्रोथ जो होती है वो टूट करके अलग हो जाती है और नए ईस्ट सेल का फॉर्मेशन कर लेती है। ये हो गई बडिंग की बात। देन स्क्लेरोसिया की अगर हम बात करें, स्क्लेरोसिया क्या होता है? तो the sclerotia are resistant and penetrating bodies. तो स्क्लेरोसिया जो होता है वो रेजिस्टेंट पेनिट्रेटिंग बॉडीज होती है। They survive for many years. Structurally each sclerotium is a cushion like structure of compact mycelium. They give rise a new mycelia unfavourable condition. तो ये भी जो होती है अनफेवरेबल कंडीशंस में काज होती है और जब फेवरेबल कंडीशंस इसको मिलता है तो ये जा करके नए इंडिविजुअल्स यानी नए माइसीलिया का फॉर्मेशन कर लेती है। और ये एक कॉम्पैक्ट माइसीलियम की एक बॉडी होती है, कुछ इस तरीके से कॉम्पैक्ट स्ट्रक्चर होता है और कुशन लाइक स्ट्रक्चर्स का ये फॉर्मेशन करते हैं। देन लास्ट उनकी अगर हम बात करें राइजोमॉर्फ, तो the rhizomorph are the modified mycelium. Rhizomorph जो होते हैं वो क्या होते हैं, मॉडिफाइड माइसिलियम होते हैं, यानी कि सिंपल माइसिलियम्स ये नहीं होते हैं, मॉडिफाइड माइसिलियम्स होते हैं। They are resistant to unfavourable conditions and give rise new mycelia unfavourable condition. तो जब फेवरेबल कंडीशंस आता है तब ये ग्रो करते हैं और अनफेवरेबल कंडीशन में अपने आप को रजिस्ट किए रहते हैं, यानी कि बचा के रखते हैं, और जब फेवरेबल कंडीशंस आती है तो जा करके ये नए नए माइसिलिया का फॉर्मेशन कर लेते हैं। तो ये हो गई बात अब वेजिटेटिव reproduction की। अब हम बात करते हैं asexual reproduction की। Asexual reproduction कैसे होता है fungi में? The asexual reproduction take place by mean of different kind of spores. तो asexual reproduction जो होते हैं वो डिफरेंट टाइप के स्पोर का फॉर्मेशन करते हैं और उन्हीं के आ, उन्हीं के बाद क्या होता है, स्पोर फॉर्मेशन के बाद में नए इंडिविजुअल्स का फॉर्मेशन हो जाता है। देन ईच स्पोर में develop into a new new individual. तो आ, सारे स्पोर्स जो होते हैं, ईच इंडिविजुअल्स जो होते हैं नए, ईच स्पोर्स जो होते हैं नए इंडिविजुअल्स का फॉर्मेशन कर लेते हैं। The main function of asexual spore is disseminate the species. तो मेन फंक्शंस जो asexual स्पोर्स का होता है वो क्या होता है, डिसेमिनेट करना स्पीसीज को। Then these are produced in large number. तो स्पोर्स जो का फॉर्मेशन जो होता है वो लार्ज इन नंबर में होता है, यानी कि बहुत सारे स्पोर्स एक साथ फॉर्म कर जाते हैं और बाद में बाद में जाकर के जो फेवरेबल कंडीशन उनको मिलती है तो प्रत्येक स्पोर यानी कि ईच स्पोर्स जो होते हैं वो नए इंडिविजुअल का फॉर्मेशन कर लेते हैं। In fungi there are many kind of asexual spores. अगर हम asexual स्पोर की अगर हम बात करें fungi में तो बहुत ढेर ढेर तरीके के होते हैं, बहुत ज़्यादा टाइप के होते हैं, जिसमें से हम बात करते हैं कुछ यहाँ पे स्पोर्स दिए गए हैं उनकी हम बात कर लेते हैं।
तो सबसे पहले बात करते हैं एप्लेनोस्पोर्स की। तो एप्लेनोस्पोर्स की अगर हम बात करें तो the non motile spores while zoospores are motile and their motility being due to the presence of flagella. तो ये जो एप्लेनोस्पोर्स जो होते हैं जनरली नॉन मोटाइल स्पोर होते हैं, लेकिन जो जू स्पोर्स होते हैं वो कैसे होते हैं, मोटाइल होते हैं और इनकी मोटिलिटी जो होती है वो फ्लैजिला इनके पास पाया जाता है, उसके उसके कारण इनमें मोटिलिटी पाई जाती है। अगर हम एप्लेनोस्पोर्स की बात करें तो उसमें कुछ एग्जांपल्स जैसे म्यूकर, राइजोपस, पाइलोबोलस, ये कुछ एग्जांपल्स इसके बेसिक एग्जांपल हैं। देन सेकेंड स्पोर्स की अगर हम बात करें तो स्पोरेंजियो स्पोर्स आ जाते हैं। These are single celled spores and formed within sacs. तो ये जो होते हैं सिंगल सेल्ड स्पोर्स होते हैं, यानी कि एक ही सेल, मतलब एक, एक स्पोरेंजिया में, एक स्पोरेंजियोफोर में एक ही स्पोर्स पाए जाएंगे और वो कैसे होंगे, वो सैक के अंदर पाए जाते हैं। एक सैक जैसी स्ट्रक्चर्स का फॉर्मेशन हो जाता है कुछ इस तरीके से। सैक मतलब खाली जगह, और यहाँ पे केवल एक स्पोर्स का एक ही स्पोर ये पाया जाएगा। ये है स्पोरेंजियो स्पोर, स्पोरेंजियो स्पोर, और ये है इसके अंदर एक स्पोर का डेवलपमेंट हुआ रहता है, नोन एज स्पोरेंजिया, जिसको हम स्पोरेंजिया कहते हैं। सिंगुलर में इसको स्पोरेंजियम का नाम देते हैं। And form at the end of the special hyphae. और इसका फॉर्मेशन जो होता है एकदम एंड पे होता है। जो स्पेशलाइज हाइफी होते हैं यानी कि जो एस्कस होते हैं उन्हीं के अंदर ये जो स्पोर्स जो होते हैं पाए जाते हैं। देन तीसरे नंबर की बात करें कोनिडियोस्पोर आर कोनिडिया की अगर हम बात करते हैं तो कोनिडियोफोर्स जो होता है सिंगुलरली उसको कोनिडियम के नाम से जानते हैं। Are small single celled spores formed at the tip of the side of hyphae. तो ये जो होते हैं सिंगल सेल स्पोर्स होते हैं और कहाँ इनका फॉर्मेशन होता है, हाइफी के एकदम टिप पे इनका फॉर्मेशन होता है। देन क्लेमाइडोस्पोर्स की अगर हम बात करें, क्लेमाइडोस्पोर्स क्या होता है, these are thick walled single spores and form from cells of the vegetative hyphae. These spores are highly resistant to adverse condition. तो ये स्पोर्स जो होते हैं क्लेमाइडोस्पोर्स, ये थिक वॉल्ड स्पोर्स होते हैं और सिंगल स्पोर्स ये डेवलप होते हैं। और कहाँ पे डेवलप होते हैं, वेजिटेटिव हाइफी के अंदर। और ये स्पोर्स जो होते हैं क्लेमाइडोस्पोर्स, वो बहुत ही हाईली रेजिस्टेंट होते हैं और एडवर्स कंडीशंस में ये पाए जाते हैं, जिसमें एग्जाम्पल्स अस्टिलागो आ जाता है। देन बात करते हैं हम ओइडिया की। ओइडिया आर ओइडियम सिंगुलर। इसको प्लूरली जब ढेर सारे ओइडियम प्रेजेंट होते हैं तो उसको ओइडिया बोलते हैं और एक सिंगल जब प्रेजेंट होता है तो उसको ओइडियम का नाम देते हैं। Are also single cell spores, ये भी एक सिंगल सेल स्पोर ही है। Are found by disjoining hyphal cell. तो जो दो हाइफल सेल्स जो होते हैं जहाँ पे उनका जॉइंट होता है वहाँ पे ये स्पोर्स पाए जाते हैं और इन्हीं को हम एक और नाम देते हैं जिसको बोलते हैं हम आर्थोस्पोर्स।
नंबर सिक्स की अगर हम बात करें तो ब्लास्टोस्पोर्स। तो ब्लास्टोस्पोर्स क्या होते हैं? The spores are found by budding. तो ये स्पोर्स जो होते हैं वो बडिंग के द्वारा इनका फॉर्मेशन होता है। तो ये हो गए कुछ Asexual स्पोर के बारे में, जो कि Asexual reproduction में ये स्पोर्स जो होते हैं इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। देन sexual reproduction की अगर हम बात करें, last one is the sexual reproduction. इस large number of fungi reproduces sexually. तो ढेर सारे नंबर में जो fungi होते हैं वो सेक्सुअली रिप्रोड्यूस करते हैं। However, however the members of higher fungi deuteromycetes और fungi imperfecti lack sexual reproduction. तो कुछ मेंबर जो हायर fungi वाले मेंबर होते हैं जिनको हम ड्यूटेरोमाइसिटीज के नाम से जानते हैं या इनका कॉमन नेम होता है fungi इम्परफेक्टाई, इनमें क्या होता है, sexual reproduction जो होता है नहीं पाया जाता है, यानी कि lack sexual reproduction. Then sexual reproduction is carried out by fusion of compatible nuclei of two parent. तो sexual reproduction कैसे परफॉर्म होता है? जब दो पेरेंट के न्यूक्लियाई जो होते हैं वो एक दूसरे से फ्यूजन में कंपेटेबिलिटी शो करते हैं, तब जाकर के उन, उनमें sexual reproduction की प्रोसेस होती है। Then the process of sexual reproduction begins with the joining of two cells and fusion of their protoplast. This process is known as plasmogamy. तो sexual reproduction का जो परफॉर्मेंस होता है वो ऐसे होता है कि दो इंडिविजुअल्स जो होते हैं, दो सेल्स जो होते हैं वो क्या करते हैं, उनके सेल्स जो होते हैं फ्यूज करते हैं, उनके प्रोटोप्लास्ट जो होते हैं प्रोटोप्लास्ट आपस में फ्यूज कर जाते हैं और इस तरीके के प्रोसेस को हम बोलते हैं plasmogamy. Then in the second step, second steps में क्या होता है, fusion of two nuclei from the two fusing gamete take place and a diploid zygotic nucleus is formed. तो दो सेल्स मान लेते हैं कि ये कुछ दो सेल्स पहले ऐसे थे, इनका ये न्यूक्लियस था, फिर क्या होता है कि दोनों के प्रोटोप्लास्ट जो होते हैं वो एक दूसरे पे ज्वाइंट होने लगते हैं और ये दोनों न्यूक्लियस था। देन बाद में क्या होता है कि यही जो होता है एक बड़े से न्यूक्लियाई का फॉर्मेशन कर लेता है और ये दोनों न्यूक्लियस एक ही सेल के अंदर आ जाते हैं। तो इन द सेकेंड स्टेप में यही हुआ, फ्यूजन गैमीट का फ्यूजन हो गया और डिप्लॉयड जाइगोटिक न्यूक्लियस, ये डिप्लॉयड जाइगोटिक न्यूक्लियस का फॉर्मेशन यहाँ पे हो गया। Then this phase is known as karyogamy. तो इस, इस प्रोसेस को हम बोलते हैं कैरियोगैमी। कैरियन मीन्स न्यूक्लियस और गैमी मीन्स यूनियन यानी कि फ्यूजन। तो जब दो न्यूक्लियस जो होते हैं आपस में फ्यूज कर जाते हैं तो उसको बोलते हैं कैरियोगैमी, और जब दो सेल्स के प्रोटोप्लास्ट जो होते हैं वो फ्यूज करते हैं तो उसको बोलते हैं हम प्लाज्मोगैमी। आफ्टर कैरियोगैमी, कैरियोगैमी होने के बाद में क्या होता है, रिडक्शन डिवीजन और मियोसिस टेक प्लेस। जो रिडक्शन डिवीजन या मियोसिस की प्रोसेस होती है which again reduce the number of chromosomes to haploid number and thus haploid stage is reestablish. तो बाद में क्या होता है, जब कैरियोगैमी की प्रोसेस हो जाती है और दो न्यूक्लियस आपस में फ्यूज कर जाते हैं तो उसके बाद में मियोसिस की प्रोसेस होती है, यानी कि रिडक्शन डिवीजन होता है और क्रोमोसोम्स नंबर्स फिर से क्या होते हैं, रिड्यूस हो जाते हैं और हेप्लॉयड नंबर में वो लास्ट में जा कर के डेवलप कर जाते हैं।
The sex organelles of fungi if they are present are called gametangia. अगर fungi के अंदर सेक्स ऑर्गेनिल्स जो होते हैं वो प्रेजेंट होते हैं तो उनको बोलते हैं हम गैमेटेंजिया। सिंगुलर में इसको हम गैमेटेंजियम का नाम देते हैं। Then they may form sex cells or gamete and may contain instead one or more gamete nuclei. तो ये जो होते हैं सेक्स सेल्स, सेक्स सेल्स या गैमीट का फॉर्मेशन करते हैं और उनको हम गैमीट न्यूक्लियाई के नाम से जानते हैं। If the male and female gametangia are morphologically different, then the male gametangia is called as antheridium and the female gametangia is called the oogonium. अगर मेल और फीमेल गैमेटेंजिया जो होते हैं, फीमेल गैमेटेंजिया और मेल गैमेटेंजिया दोनों जो होते हैं मॉर्फोलॉजिकली डिफरेंट होते हैं, यानी कि बाहर से देखने पर इनकी जो आउटर स्ट्रक्चर होता है, आउटर मॉर्फोलॉजी होती है, वहाँ से देखने पर दोनों मेल और फीमेल जो होते हैं डिफरेंट टाइप के दिखाई देते हैं। तो मेल गैमेटेंजिया जो होता है उसको हम बोलते हैं एंथ्रीडियम और फीमेल गैमेटेंजिया जो होता है उसको बोलते हैं हम oogonium. The various method of sexual reproduction by which the compatible nuclei are brought together by the following methods. तो कुछ न्यूक्लियस की कॉम्पेटिबिलिटी के बेस पे sexual reproduction को फिर वेरियस मेथड्स में डिवाइड किया गया है। उनमें हम देख लेते हैं कि कौन-कौन से टाइप से sexual reproduction fungi जो होते हैं न्यूक्लियाई के कॉम्पेटिबिलिटी के बेसिस पे परफॉर्म कर सकते हैं। जो जिसमें सबसे पहले हम बात करते हैं प्लेनोगैमेटिक गैमिक फ्यूजन के बारे में। तो प्लेनोगैमेटिक फ्यूजन के बारे में अगर हम बात करते हैं तो this involves the fusion of two naked motile gametes. तो इसमें जो होता है मेनली फ्यूजन होता है। फ्यूजन तो हर एक, अ, सेल्स में होगा, जब sexual reproduction की बात करेंगे तो वहाँ पे फ्यूजन की प्रोसेस तो होनी ही होनी है, लेकिन यहाँ पे क्या होता है टू नेकेड मोटाइल गैमीट, यानी कि दो सेल्स ऐसे होते हैं जो नेकेड होते हैं और मोटाइल होते हैं, उनका फ्यूजन होता है प्ले-, अ, प्लेनोगैमेटिक फ्यूजन के में इसमें होता है। It is of, uh, three type depending upon the nature and structure of the fusing gamete. तो इसको प्लेनोगैमेटिक फ्यूजन को भी तीन पार्ट में फिर से डिवाइड किया गया है उनके नेचर के बेसिस पे, जो कि गैमीट का फ्यूजन हो रहा है। जिसमें सबसे पहले बात करते हैं आइसोगैमी के बारे में। When the fusing gametes are morphologically similar but physiologically different. तो इसमें ये कहा गया है कि आइसोगैमी में ये होता है कि जो फ्यूजन करने वाले जो गैमीट्स होते हैं, यानी कि दोनों गैमीट्स मेल और फीमेल गैमीट्स जो होते हैं वो मॉर्फोलॉजिकली सिमिलर हों, यानी कि उनके आउटर स्ट्रक्चर्स देखने पर दोनों एकदम सिमिलर दिखाई दें, लेकिन फिजियोलॉजिकली यानी कि इंटरनली अगर देखें तो दोनों जो होते हैं वो डिफरेंट होते हैं। तो ऐसे गैमीट्स को हम बोलते हैं, ऐसे फ्यूजन को बोलते हैं हम isogamy. They are formed on different hyphae, और ये डिफरेंट डिफरेंट हाइफी पे फॉर्म होते हैं। इसका एक मेन एग्जांपल है जिसको हम बोलते हैं सिनकाइट्रियम। तो सिनकाइट्रियम स्पीसीज, सिनकाइट्रियम जीनस में ये आइसोगैमी जो होता है ये परफॉर्म किया जाता है। देन अगर हम बी की बात करें जिसको हम बोलते हैं एनाइसोगैमी, तो यहाँ पे आइसोगैमी है, यहाँ पे एनाइसोगैमी है, यानी कि when the fusing gametes are morphologically as well as physiologically dissimilar.
तो यहाँ पे क्या होता है कि जो दोनों फ्यूजिंग गैमीट्स होते हैं, यानी कि मेल और फीमेल्स जो होते हैं, वो क्या करते हैं कि morphologically as well as physiologically, यानी कि आउटर स्ट्रक्चर्स इनका देखने के बाद और इंटरनल स्ट्रक्चर्स देखने के बाद दोनों ये डिसिमिलर्स होते हैं। तो इनको ऐसे फ्यूजन को हम बोलते हैं anisogamy. The male gamete is smaller and more active than the female gamete. तो मेल गैमीट्स जो होता है एनाइसोगैमी में वो स्मॉलर होता है और फीमेल जो गैमीट होता है वो लार्जर होता है, लेकिन मेल गैमीट जो होता है वो ज़्यादा एक्टिव होता है कंपेरेटिव देन फीमेल गैमीट के। इसका एक बेसिक एग्जांपल है Allomyces. Then last one is oogamy की अगर हम बात कर लेते हैं, when the female gamete are ovum और एग इज नॉन मोटाइल। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो फीमेल गैमीट जो होता है, यानी कि अगर हम ओवम की बात करते हैं या एग की बात करते हैं तो वो कैसा होता है, नॉन मोटाइल होता है। एंड मेल गैमीट जो होता है वो कैसा होता है, एंथ्रोजॉइड्स होते हैं और उसमें फ्लैजिला होने की वजह से वो मोटाइल होता है। तो they are formed in specialised gametangia known as oogonium. तो ऐसे स्पेशलाइज गैमेटेंजिया जहाँ पे फॉर्मेशन होते हैं फ्यूजन के बाद में, उसको हम बोलते हैं ऊगोनियम एंड एंथ्रीडियम रिस्पेक्टिवली। तो जो फीमेल वाला होता है उसको ऊगोनियम और जो मेल वाला होता है उसको एंथ्रीडियम के नाम से जानते हैं। देन यहाँ पे प्लेनोगैमेटिक कॉपुलेशंस की अगर हम बात करें तो ये आइसोगैमेटिक है, यानी कि आउटर सरफेस पे देखने पर मेल और फीमेल्स जो है दोनों ये एक तरीके से दिखाई दे रहे हैं, यानी कि मॉर्फोलॉजिकली जो होते हैं सिमिलर होते हैं, लेकिन इंटरनली इनका स्ट्रक्चर जो होता है वो डिफरेंट होता है। तो ये आइसोगैमेट्स हो गए। देन ये एनाइसोगैमी की अगर हम बात करें तो मॉर्फोलॉजिकली एंड इंटरनली, यानी कि मॉर्फोलॉजिकली एंड फिजियोलॉजिकली दोनों जो होते हैं डिसिमिलर्स होते हैं। तो ये स्ट्रक्चर्स कुछ है एनाइसोगैमी का। देन ये है ऊगैमी का। ऊगैमी में एक एंथ्रोजॉइड का फॉर्मेशन होगा और ये ओवम होगा। ओवम जो होता है ये लार्ज होता है, इतना बड़ा सा दिखाई दे रहा है, और ये जो है मेल वाला पार्ट है जो कि छोटा यानी कि स्मॉलर साइज में है। देन सेकेंड टाइप है sexual reproduction में सेकेंड टाइप की अगर हम बात करें तो गैमेटेंजियल कॉन्टैक्ट। तो गैमेटेंजियल कॉन्टैक्ट भी हम देख लेते हैं कि गैमेटेंजियल कॉन्टैक्ट क्या होता है। तो here the two gametangia come into close contact but do not fuse. तो दो गैमेटेंजिया इसमें होते हैं, वो क्या करते हैं, एक दूसरे के करीब में तो आते हैं लेकिन इनका फ्यूजन जो होता है नहीं होता है। The wall nucleus migrates through ये pore or fertilization tube into the female gametangia. तो जो वाल न्यूक्लियस होता है वो क्या करता है, माइग्रेट करता है एक पोर के द्वारा और एक फर्टिलाइजेशन ट्यूब का फॉर्मेशन कर लेता है इनटू द फीमेल गैमेटेंजिया। तो फीमेल गैमेटेंजिया में मेल वाला गैमेटेंजिया जो होता है एक फर्टिलाइजेशन ट्यूब का फॉर्मेशन कर लेता है। तो इस तरीके के कॉपुलेशंस को क्या बोलते हैं, गैमेटेंजियल कॉन्टैक्ट बोलते हैं। और ऐसा जो होता है वो एल्ब्यूगो, एस्परजिलस और फाइटोप्थोरा जिनस, इन तीनों में ये गैमेटेंजियल कॉन्टैक्ट वाली प्रोसेस पाई जाती है।
देन नेक्स्ट स्टेप की अगर बात करें गैमेटेंजियल फ्यूजन, तीसरे तीसरे नंबर का है गैमेटेंजियल फ्यूजन। तो this process involve fusion of the entire contact of two compatible gametangia. तो इसमें क्या होता है, जनरली बेसिकली ये होता है कि दो दो पार्ट में ये दोनों जो होते हैं फ्यूजन में पार्टिसिपेट करते हैं और क्या होता है, एक कंपेटेबल गैमेटेंजिया का ये फॉर्मेशन कर लेते हैं, यानी कि दोनों जो स्ट्रेन्स होते हैं मेल स्ट्रेन्स और एक फीमेल स्ट्रेन्स जो होते हैं दोनों एक दूसरे में फ्यूजन करने के लिए कंपेटेबल हो जाते हैं और दोनों क्या होते हैं आपस में फ्यूज करते हैं और एक जो होता है the two compatible gametangia come in close, तो दोनों कंपेटेबल गैमेटेंजिया जो होते हैं एक दूसरे के करीब में आते हैं। At the point of contact their wall dissolve and their contact mix. तो क्या होता है कि दोनों जब पास में आते हैं तो दोनों के वॉल्स जो होते हैं एक दूसरे से कांटेक्ट करते हैं और डिसॉल्व कर जाते हैं और एक कॉन्ट्रैक्ट मिक्स का फॉर्मेशन कर लेते हैं। The two gametangia ultimately fuse resulting in karyogamy. तो दोनों गैमेटेंजिया जो होते हैं फ्यूज़ करते हैं और उनकी जो प्रोसेस होती है वो कहलाती है कैरियोगैमी। तो यहाँ पे दो स्ट्रेन, पॉजिटिव स्ट्रेन और निगेटिव स्ट्रेन यहाँ पर फ्यूज़ करने की कोशिश कर कर रहे हैं। यहाँ पे दोनों एक दूसरे से अटैच हुए और यहाँ पे सक्सेसफुल फ्यूजन यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो ऐसा जो होता है गैमेटेंजियल फ्यूजन वो म्यूकर और राइजोपस वाले जीनस में ये देखने को मिलता है। देन नंबर फोर की अगर हम बात करें स्पर्मेटाइजेशन। स्पर्मेटाइजेशन भी देख लेते हैं कि स्पर्मेटाइजेशन में क्या होता है। In highly advance form of fungi, अगर हम highly advance form of fungi की बात करें जैसे पक्सीनिया की अगर हम बात कर रहे हैं तो sex organs are completely absent and the sexual process is accomplished by minute pore like spermatheca. तो इसमें पक्सीनिया में क्या होते हैं कि सेक्स ऑर्गन्स जो होते हैं वो कंप्लीटली एब्सेंट होते हैं और जो सेक्सुअल प्रोसेस इसमें होती है वो कैसी होती है, कुछ माइन्यूट पोर लाइक स्पर्मेसिया जो होते हैं वो पाए जाते हैं जिसको हम मेल गैमीट भी बोल सकते हैं। एंड स्पेशलाइज रिसेप्टिव हाइफी, और कुछ स्पेशलाइज रिसेप्टिव हाइफी पाई जाती हैं जिसको हम कार्पोगाइन के नाम से जानते हैं, जो कि फीमेल गैमीट हम इसको बोल सकते हैं। तो एक जो होता है मेल वाला उसको हम बोलते हैं स्पर्मेसिया जो कि माइन्यूट स्पोर लाइक स्ट्रक्चर है, और दूसरा जो है स्पेशलाइज्ड रिसेप्टिव हाइफी होता है जिसको हम कार्पोगाइन बोलते हैं जो कि फीमेल गैमीट का काम करता है। The spermatheca are carried to the receptive hyphae by air, water और इंसेक्ट्स। तो स्पर्मेसिया जो होता है यानी कि मेल वाला पार्ट जो होता है वो क्या करता है कि ये कांटेक्ट में आता है कैसे, बाई एयर के द्वारा या वाटर के द्वारा या इंसेक्ट के थ्रू ये आ, इसके फीमेल यानी कि कार्पोगाइन मेल फी, फीमेल गैमीट के पास में आते हैं। And the contact of the spermatium enter the receptive hyphae, और जो स्पर्मेसियम होता है वो रिसेप्टिव हाइफी के अंदर जो होता है वो आ, ये कॉन्टेक्ट करता है थ्रू ये पोर, पोर के थ्रू क्या होता है उसके अंदर ये इन्वेड कर जाता है। उसके थ्रू क्या होता है, sexual reproduction का देन फॉर्मेशन वहाँ से हो जाता है। तो कुछ यहाँ पे स्पर्मेसिया का स्ट्रक्चर आपको ये दिखाई दे रहा है, ये स्पर्मेसिया है, माइन्यूट पोर लाइक स्ट्रक्चर्स हैं, और ये जो स्ट्रक्चर जो दिखाई दे रहा है ये ओगोनियम का स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है। तो ये कुछ माइन्यूट पोर्स पोर्स हैं, उसके द्वारा क्या करते हैं ये इसमें इंटर कर जाते हैं और लास्ट में जा करके सोमेटोगैमी का फॉर्मेशन हो जाता है। देन स्पर्मेटाइजेशन की बात यहाँ पे हो गई। देन हम लास्ट वन की बात करते हैं जिसको हम बोलते हैं सोमेटोगैमी। सोमेटोगैमी भी देख लेते हैं। In higher fungi the sex organs are at all completely absent. तो हायर fungi में क्या होते हैं, जैसा हमने पहले भी बात किया कि सेक्स ऑर्गन्स जो होते हैं वो कम्प्लीटली एब्सेंट पाए जाते हैं, but fusion of two vegetative hyphae, इसमें दो वेजिटेटिव हाइपी यानी कि सोमैटिक हाइपी जो होते हैं, सोमैटिक हाइपी, दोनों का फ्यूजन होता है और over the sexual functions and fuse together, और सेक्सुअल फंक्शंस करते हैं और एक दूसरे से फ्यूज हो जाते हैं। तो ऐसे ऐसे में देखने को मिलता है मॉर्केला, एगेरिकस और पेजाइजा में स्पर्मेटोगैमी का गैमी वाली प्रोसेस देखने को मिलती है, जहाँ पे दो वेजिटेटिव हाइफीज जो होते हैं वो सेक्सुअल फंक्शन करते हैं और एक दूसरे से फ्यूज करके नए इंडिविजुअल्स का बाद में फॉर्मेशन कर लेते हैं। तो ये हो गई ओवरऑल बात fungi के टोटल reproduction के बारे में। तो जिसमें हमने बात किया वेजिटेटिव reproduction के बारे में, asexual reproduction के बारे में, जहाँ पे कुछ एसेक्सुअल स्पोर का फॉर्मेशन होता है, तो कुछ एसेक्सुअल स्पेशलाइज एसेक्सुअल स्पोर के बारे में हमने बात किया। देन हमने बात किया sexual reproduction के बारे में, तो sexual reproduction भी डिफरेंट डिफरेंट टाइप के देखे गए। तो ये टोटल बात हो गई fungi के reproduction के बारे में। तो आई होप आपको fungi का fungi का reproduction पूरा समझ में आ गया होगा। तो प्लीज़ अगर आपको पसंद आए तो वीडियो लाइक ज़रूर करें and don't forget to subscribe my YouTube channel biology by SK sir. Thank you so much.